Okay, hello everyone, welcome to Sarkari exam Wala. साथियों, इस वीडियो में हम लोग 2021 के इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस करेंगे जो आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही ज़रूरी होगा। इस वीडियो में जनवरी से लेकर दिसंबर तक के पूरे Current Affairs को डिस्कस करेंगे और सारे जो Current Affairs होंगे वो एमसीक्यू टाइप के होंगे, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न के रूप में होंगे। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक आप पूरा देखिएगा और कई पार्ट में ये वीडियो आएगा। तो ये वीडियो का पार्ट नंबर वन है, पहला वीडियो है और इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और वैसे क्वेश्चंस होंगे जो आपके प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं जिस पैटर्न पर आधारित, उसी प्रकार के Current Affairs के क्वेश्चंस को हम शामिल करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अपने पहले क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। आप हमारी Website पर भी विजिट करके आप डेली Current Affairs पढ़ सकते हैं। तो आप हमारी Website पर विजिट कर सकते हैं। Website का जो लिंक है वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप सर्च कर सकते हैं W W W dot sarkari exam wala dot com. इस पे जाके आप स्टेट पीसीएस से जुड़े हुए जितने भी आपके news, Current Affair, GK GS होते हैं वो पढ़ सकते हैं। आप जीके जीएस हर एग्जाम के लिए पढ़ सकते हैं, Current Affairs कर सकते हैं, मॉक टेस्ट दे सकते हैं। तो आप बहुत सारी पढ़ाई कर सकते हैं। एनसीईआरटी, एग्जाम सिलेबस, योजना कुरुक्षेत्र, सब कुछ आपको मिल सकता है। वन स्टॉप सोल्यूशन ये आपका Website है, तो इस पर आप जाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है साथियों। इकोनॉमिक इंटेलिजेंट यूनिट यानी कि ई आई यू द्वारा जारी सुरक्षित शहर सूचकांक दो हज़ार का, 2021 के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला कथन है, इस सूचकांक में कोपेनहेगन को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ। दूसरा है, भारत के शहर नई दिल्ली को 50वां स्थान प्राप्त हुआ। तो बताइए इसमें कौन सा कथन सही नहीं है? चलिए तो जान लीजिए इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, केवल दूसरा सही नहीं है। इस सूचकांक में कोपेनहेगन को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ, ये सही है। भारत के शहर नई दिल्ली को 50वां स्थान प्राप्त हुआ, यह कथन जो है आपका सही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पुणे स्थित सेना खेल संस्थान का नाम बदलकर किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? ऑप्शन ए है नीरज चोपड़ा, ऑप्शन बी है सचिन तेंदुलकर, ऑप्शन सी है मेजर ध्यानचंद और ऑप्शन डी है मीराबाई चानू। तो बताइए इसमें सही उत्तर आपका क्या होगा? तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, सेना खेल संस्थान का नाम बदलने की जो घोषणा की गई है वो रक्षा मंत्री के द्वारा की गई है। ये आपका उत्तर हो जाएगा नीरज चोपड़ा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हड़प्पा काल के किस शहर को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है? आप बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? हड़प्पा काल के किस शहर को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है?
A Rakhigarhi, B Dholavira, C Kalibangan और डी बनावली। इसका उत्तर है option number B Dholavira. Dholavira को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। तो आप जल्दी से कमेंट करके बताइए कि ये भारत की कैवे नंबर की जो है आपकी विश्व धरोहर जो स्थल है, शहर है, वो शामिल हो गया, आपको बताना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने महिलाओं के टीकाकरण के लिए स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत की है? किस राज्य ने जो है महिलाओं के टीकाकरण के लिए स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत की है? तो इसका उत्तर है option number A Uttar Pradesh. किसने शुरू किया है? उत्तर प्रदेश की सरकार ने महिलाओं के टीकाकरण के लिए स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत की है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में देश की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी को विकसित किया जाएगा? A Karnataka, B Maharashtra, C Gujarat और डी छत्तीसगढ़। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी गुजरात। साथियों इसका सही उत्तर है सी गुजरात। गुजरात राज्य में देश की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी को विकसित किया जाएगा। तो कहां पर किया जाएगा? गुजरात राज्य में किया जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, यूएई ने भारतीय मूल के किस व्यक्ति को अबू धाबी के शीर्ष नागरिक सम्मान से पुरस्कृत किया है? बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन है यूसुफ अली, नज़ीर अहमद, संजीव कुमार, जसपाल सिंह। इसका उत्तर है option number A Yusuf Ali. Yusuf Ali को जो भारतीय मूल के व्यक्ति हैं इनको अबू धाबी के शीर्ष नागरिक सम्मान से पुरस्कृत किया गया है यूएई के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने जानवरों के लिए दुनिया का पहला कोरोना वैक्सीन तैयार किया? आपको बताना है कि जानवरों के लिए भी कोरोना वैक्सीन जो है तैयार हो चुका है, तो किस देश ने सबसे पहले ये चीज़ करके दिखाया है? आपके सामने चार ऑप्शन हैं, ऑप्शन ध्यान से देखिएगा, अमेरिका, रूस, चीन और भारत। <coughs> इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर बी रसिया, यानी रूस। रूस यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। रूस ने दुनिया का पहला कोरोना वैक्सीन तैयार किया है, किसके लिए? तो जानवरों के लिए। आगे बढ़ते हैं, अवार्ड से भी जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं कि किस फिल्म में सर्वश्रेष्ठ अवार्ड दिया गया वगैरह वगैरह। तो तिरानवे नंबर का ऑस्कर अवार्ड 2021 जो है दिया गया है, और इस दौरान बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? किस फिल्म को बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया है? A the father, B Nomadland, C my octopus teacher and D promising young women.
इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर साथियों B, no man land. No man land जो है आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। तो ये जो है आपका तिरानवे नंबर के ऑस्कर अवार्ड जो 2021 में दिया गया उसके लिए बेस्ट फिल्म का अवार्ड इसी को मिला है। ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए ध्यान में आपको रखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। मिस वर्ल्ड अमेरिका 2021 का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय अमेरिकी महिला हाल ही में कौन बनी है? बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, ध्यान से देखिएगा। श्री सैनी, श्रेया सिंह, कृति गोस्वामी या फिर सृष्टि जैन। इसका उत्तर है option number A, Shri Saini. किसको दिया गया है या कौन बना है, सॉरी कौन बना है ये खिताब, किसने जीता है? श्री सैनी ने, जो कि भारतीय अमेरिकी महिला है और मिस वर्ल्ड अमेरिका 2021 का खिताब इन्होंने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर निर्माण इकाई की शुरुआत की गई है? A Mumbai, B Delhi, C Bangalore and D Gandhinagar. क्या उत्तर होगा इसका? इसका उत्तर है सी बेंगलुरु। कहां पर? बेंगलुरु। तो ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर का निर्माण इकाई की शुरुआत जो है वो बेंगलुरु में की गई है और ये भारत देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर निर्माण इकाई है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चेन्नई में किस अपतटीय गश्ती पोस्ट का को भारतीय सेना नौसेना में शामिल कमीशन किया? चलिए तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कलवरी। किसको किया? कलवरी। विक्रम, विग्रह, कलवरी और शक्ति ऑप्शन था, तो कलवरी यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश ग्रीन स्टील का निर्माण करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? ए फ्रांस, बी चीन, C Japan and D Sweden. तो साथियों इसका जो सही उत्तर है वो है option number D Sweden. Sweden यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। तो ग्रीन स्टील का निर्माण करने वाला दुनिया का पहला देश जो है वो स्वीडन बन गया है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अफगानिस्तान में तालिबान संकट को देखते हुए भारत द्वारा अपने नागरिकों को अफगानिस्तान से बाहर निकालने के लिए किस मिशन की शुरुआत की गई? जो तालिबान का जो संकट आया अफगानिस्तान में, तो भारतीय जो नागरिक थे उनको वापस भारत में बुलाने के लिए, उनको वापस लाने के लिए किस मिशन की शुरुआत की गई थी भारत के द्वारा? A Vande Bharat mission, B operation Kabul, C operation Devi Shakti या फिर ऑप्शन डी मिशन अफगानिस्तान।
चलिए जान लीजिए, ऑपरेशन देवी शक्ति यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। कंफ्यूजन हो सकता है, अगर आपने नहीं पढ़ा तो आप मिशन अफगानिस्तान लगाएंगे जो कि गलत हो जाएगा। ऑप्शन सी ऑपरेशन देवी शक्ति यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा ऑपरेशन देवी शक्ति। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया के सबसे ऊंचाई पर स्थित सिनेमा हॉल का उद्घाटन किया गया? Option A Ladakh, B Jammu Kashmir, C Himachal Pradesh and D Uttarakhand. तो बताइए यहाँ पर सही उत्तर क्या होगा? साथियों इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर ए लद्दाख। ध्यान रखिएगा कि जब कभी भी जनरली ये देखा जाता है किसी भी एग्जाम में, अगर राज्य के साथ ऑब्लिक केंद्र शासित लिखा है तो वहां पर लगभग 99% क्वेश्चंस में वो केंद्र शासित राज्य ही आपका सही हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर दो केंद्र शासित प्रदेश हैं, एक लद्दाख है और एक जम्मू कश्मीर है। तो यहाँ पर लद्दाख आपका सही उत्तर होगा, जहाँ पर दुनिया के सबसे ऊंचाई पर स्थित सिनेमा हॉल का उद्घाटन किया गया है। आगे बढ़ते हैं, आपके टेनिस से जुड़े हुए, खेल से जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं। तो विम्बलडन, आ, विम्ब, विम्बलडन टेनिस टूर्नामेंट 2021 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? बताइए, इस टेनिस टूर्नामेंट 2021 के पुरुष एकल का खिताब किस व्यक्ति ने जीता है? इसका उत्तर जल्दी से बताइए आप लोग। इसका उत्तर है साथियों ऑप्शन नंबर बी नोवाक जोकोविच। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा नोवाक जोकोविच ने जीता है। ठीक है, आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस 2021 की परेड में किस देश के सैनिक दस्ते को शामिल किया गया? गणतंत्र दिवस जो 2021 मनाया गया था यानी कि 26 नवंबर, तो उसकी परेड में किस देश के सैनिक दस्ते को शामिल किया गया? A France, B Mauritius, C Bangladesh and D Maldives. साथियों इसका सही उत्तर है बांग्लादेश। किसके सैनिक दस्ते को? तो बांग्लादेश के सैनिक दस्ते को इस परेड में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिवस से जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं कि कब मनाया जाता है या थीम क्या थी। तो 21 मार्च 2021 को मनाए गए विश्व वन दिवस की थीम क्या थी? तो वन दिवस, विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है साथियों? वो 21 मार्च को मनाया जाता है। तो आपको बताना है कि इसकी थीम क्या थी। A forest and biodiversity, B forest and climate change, C forest restoration a path to recovery and well being, D save forest and promote education. आपको बताना इसका सही उत्तर क्या होगा।
इसका सही उत्तर है option number C, forest restoration. ठीक है, restoration a path to recovery and well being. ठीक है, फॉरेस्ट को क्या करना है, हमें रिस्टोर करना है, यानी कि जो वृक्षों को हम काटे उसको क्या करना है, रिस्टोर करना है। तो विश्व वन दिवस को ध्यान रखिएगा, अगर आपको इतना पता होगा, इतना माइंड में रखेंगे तो आप समझ जाएंगे, इसका उत्तर आरा-, आराम से लगा पाएंगे। तो मार्च में मनाया गया, मनाया जाता है और ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पुस्तक से जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं कि इस पुस्तक के लेखक कौन है। तो मार्च 2021 में प्रकाशित पुस्तक माई एक्सपेरिमेंट विथ साइलेंस के लेखक कौन है? A Samir Soni, B Ramchandra Guha, C R Kaushik and D Tahira Kashyap. तो बताइए इसका सही उत्तर साथियों क्या होगा? इसका उत्तर है option number A Sameer Soni. Sameer Soni ने माई एक्सपेरिमेंट विथ साइलेंस पुस्तक को लिखा है, इसके लेखक हैं और मार्च 2021 में इसको प्रकाशित किया गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, देश का पहला बुद्धिस्ट थीम पार्क किस राज्य में बनाया गया है? अब देखिए, बुद्धिस्ट यानी बुद्ध से जुड़े हुए, तो आपको ध्यान से समझ के इसके सही उत्तर को चुनना है। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाए, इसलिए ध्यान से समझ के इसका उत्तर देना है। इसका उत्तर है साथियों option number C Madhya Pradesh. हो सकता है आपको उत्तर प्रदेश और बिहार लग जाए क्योंकि यहाँ पर काफ़ी उनका योगदान था, नहीं, यहाँ पर मध्य प्रदेश आपका सही उत्तर हो जाएगा। मध्य प्रदेश में देश का पहला बुद्धिस्ट थीम पार्क राज्य बनाया गया है, यहाँ इस राज्य में बनाया गया है। जनवरी 2021 में भारत के ने किस देश के साथ सौर ऊर्जा के क्षेत्र में बढ़ावा देने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? समझौता ज्ञापन मतलब मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग MOU। तो भारत ने किस देश के साथ किया है सौर ऊर्जा के क्षेत्र में बढ़ावा देने के लिए? A Japan, B Uzbekistan, C France and D Russia. तो साथियों इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी उज्बेकिस्तान। हो सकता है आपके माइंड में, माइंड में ये तीनों राज्य आए, ठीक है, हो सकता है आपको लगे कि ये तीन हो सकते हैं, उज्बेकिस्तान नहीं हो सकता, लेकिन यहाँ पर उत्तर उज्बेकिस्तान ही है, तो ध्यान रखना, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा ये क्लास जो है वो समाप्त हो गया। अब ध्यान रखिएगा, आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और आप हमारे वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि आपको सभी क्लासेस की जो सूचनाएं हैं वो मिलती रहेंगी और आप हमारे हर वीडियोज़ के साथ, हर क्लास के साथ जुड़े रहेंगे और इससे आने वाली जो हमारी वीडियोज़ हैं उसकी सूचना, उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और आप क्लास के साथ, पढ़ाई के साथ हमेशा जुड़े रहेंगे, ठीक है। तो और जो मॉक टेस्ट वगैरह है आप हमारी वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं, तो उसको ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले क्लास में। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। कोई भी क्वेरी हो, क्वेश्चन हो, कोई टॉपिक से रिलेटेड आपको कंफ्यूजन हो रही है तो आप हमें बताइए, हम उस पर वीडियोज़ आपको ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।